मेरे ख्याल से जो इस मूवी के जो पार्ट आए थे वो सबके फेवरेट रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ स्पाइडरमैन मूवी के बारे में। इसके तीनों ही पार्ट, जो पुरानी मूवी थी स्पाइडरमैन जो 2002 में आई थी उसके बारे में, 2004 में इसका Spiderman 2, 2007 में स्पाइडरमैन 3 आई थी, और इन तीनों ही मूवी को एक ही इंसान ने डायरेक्ट किया था, सैम रैमी ने। और सबसे खास बात इस मूवी की, यानी स्पाइडरमैन 2002, 2004 और 2007 में ये तीन पार्ट आए थे, उनकी बात खास बात ये थी कि भी इनके साथ जो कनेक्शन बना था वो आने वाली जो नई मूवी थी, भले ही बात करो अमेजिंग स्पाइडरमैन या अमेजिंग Spiderman 2 की, या अभी हाल फिलहाल में जो नई रिलीज हुई है स्पाइडरमैन होम कमिंग या स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम, उसके साथ हम इतना कनेक्ट नहीं हो पाए जितना इन पुरानी वाली मूवीज के साथ कनेक्ट हो पाए थे। अब आप पूछो रीज़न क्या था, रीज़न तो यही था कि स्पाइडरमैन की जो पुरानी मूवीज थी उसके अंदर रिलेशन को बहुत खूबसूरती से दिखाया गया था। जैसे कि Peter Parker का अपनी आंट और अंकल बैन के साथ जो रिलेशन दिखाया गया, इतना प्यारा दिखाया गया था, उनके आदर्शों पर चलने वाला, उनका कहना मानने वाला, और दूसरी तरफ वो मैरी जेन से प्यार करता था। वो पहली मूवीज़ में, पहली मूवी में तो वो उससे बात भी नहीं कर पाता कि वो उसे पसंद करता है। सेकंड मूवी में अपनी वो बात करता है, फिर उनके बीच में जो दरार पैदा होते हैं, फिर दोस्त के बीच में जो रिलेशन उनका दिखाया गया है, फिर वो अपने दोस्त के मतलब पिता की हत्या के कारण ऐसा कुछ वो बनता है जिस वजह से उन दोनों के बीच में दुश्मनी होती है। तो इन सब चीज़ों को बड़े ही प्यार से, बड़ी खूबसूरती से दिखाया गया। बाकी अगर इन नई वाली मूवीज़ की बात करें, अब फिलहाल तो अमेजिंग Spiderman 2 के बाद तो वो बंद ही हो गई थी, far from home, home coming, ये स्पाइडरमैन की मूवी जो थी, तो इस मूवी में, इन दोनों मूवीज़ में ऐसा कोई कनेक्शन हमें देखने को नहीं मिला और ना ही इसमें इतना रिलेशन बिल्ड करने के ऊपर ध्यान दिया गया। हाँ, बेशक इनमें वीएफएक्स अच्छा यूज़ किया गया था, लेकिन स्टोरी में आप देखो कि रिलेशन जिसमें दोस्त के ऊपर या फिर अंकल या अपने आंट के साथ रिलेशन, उनमें बहुत ज़्यादा पीछे नज़र आती है। अगर आप लोगों ने ये नई वाली मूवी देखी है Spiderman Homecoming, Spiderman far from home, और ये नई पुरानी वाली मूवी नहीं देखी, खैर ऐसा तो हो नहीं सकता किसी ने नहीं देखी, वो तो देखी हुई मिलती है ऑब्वियसली। अगर किसी ने नहीं देखी है, बाई चांस कोई चूक गया तो वो इसे जाकर ज़रूर देखो, तो आप आपको एक रिलेशन जो उस मूवी के साथ कनेक्ट होने को मिलेगा, आप खुद डिफरेंस खुद बना पाएंगे कि हाँ यार, कंपेयर कर पाएंगे कि जो नई वाली मूवी थी इसके अंदर कितनी कमियां हैं और जो पुरानी वाली मूवी थी वो कितनी ज़बरदस्त है। मेरा ये वीडियो बनाने के पीछे मकसद ये था कि मैंने ये जब मूवी देखी थी तो उस वक्त जो मेरे मन में जो ख्याल थे वो क्यों ना उनको फिर से ताज़ा किया जाए। तो हाल फिलहाल मैंने अभी ये मूवी तीनों की तीनों फिर से देखी है। तो स्पाइडरमैन 2002 में आई थी, उसके अंदर Peter Parker का उसको एक मकड़ी का द्वारा काटे जाना, फिर उसको कुछ पावर मिलती है, उसके अंकल बैन के द्वारा समझाना कि जब पावर आती है, जब बड़ी पावर आती है तो बहुत बड़ी जिम्मेदारियां भी आती हैं, और उसमें विलन के तौर पर Green Goblin उसमें दिखाया गया था। और जब सेकंड पार्ट आया था स्पाइडरमैन 2 जिसमें डॉक्टर ऑक्टोपस जो इसमें विलन बना था, तो उस मूवी की सबसे खास बात मुझे ये लगी थी कि इसमें लास्ट में जाके मैरी जेन को पता चलता है कि Peter Parker Spiderman था। ये सबसे ज़्यादा मेरा फेवरेट पार्ट था। और इसी सेकंड मूवी में उसकी पावर चली जाती है जिससे वो अपनी पर्सनल लाइफ पे थोड़ा ध्यान देता है, अपनी मैरी जेन के साथ उसके रिलेशन कुछ अच्छे होने लगते हैं। अब स्पाइडरमैन थर्ड में जो इसके अंदर तीन विलन आए थे, एक तो Green Goblin का बेटा जो इसका दोस्त था हैरी, वो अब Green Goblin वो खुद बन गया है, अपने पिता का उसे ये मान, वो ये मानता है कि स्पाइडरमैन की वजह से उसके पिता की जान चली गई थी, बल्कि ऐसा नहीं था, वो गलती से मरे थे, अपनी ही ब्लेड से मरे थे। और दूसरा है सैंडमैन, जो फर्स्ट मूवी में अंकल बैन की जो हत्या की होती है वो सैंडमैन नहीं की होती है, लेकिन उसे फर्स्ट मूवी में पता नहीं चलता, सेकंड मूवी में पता नहीं चलता, उसे थर्ड मूवी में पता चलता है कि सैंडमैन ही था जिसने गोली चलाई थी। और वैनम जो है इसके अंदर इस विलन के तौर पर इसमें दिखाया गया। तो टोटल तीन विलन इसमें दिखाए गए जिसमें अकेला स्पाइडरमैन तीनों से लड़ता है। और इस वक्त इस थर्ड मूवी में इसकी इतनी बुरी हालत दिखाई गई है, मतलब रहम आने लग जाता है कि यार एक अकेला बंदा तीन तीन से कैसे लड़ रहा है। और तीनों मूवी की सबसे ज़्यादा खूबसूरती यही थी कि आप अगर आज भी इन तीनों मूवी को देखने बैठोगे तो सीक्वल वाइज तो आप कहीं पर भी बोर नहीं होगे। अगर मैं बात करूँ स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम या होम कमिंग, यार सच में मैंने जब वो एक बार देख ली मेरा कहीं पर भी मन नहीं किया उसे दोबारा से देखने का। टोबी मैगवायर जिन्होंने Peter Parker का किरदार निभाया था स्पाइडरमैन की पुरानी वाली मूवीज में, उनका किरदार आज भी बहुत दमदार है। उनका कंपेरिजन आप किसी से कर लो, उनका दम, उनका किरदार हमेशा भारी ही नजर आएगा, मतलब उनकी जगह कोई ले ही नहीं पाता। कुछ लोगों जो ऑफेंड होने वाले होते हैं, अब देखो ऑफेंड होने वालों की तो संख्या बहुत ज़्यादा हो गई है, अब कहीं ना कहीं मिल जाते हैं, वो कहते हैं कि यार तूने कैसा कंपेयर कर दिया इन चीज़ों को। देखो यार मैंने जो ये मूवी अभी थोड़े टाइम पहले देखी तो मेरा मन किया इस वीडियो बनाने का, तो इसलिए मैंने बना दी। किसी को हर्ट करने का या ऑफेंड करने का मेरा कोई इरादा नहीं था। फिर भी अगर तुम ऑफेंड हो रहे हो, हर्ट हो रहे हो, तो देखो यार मैं तो कुछ कर नहीं सकता। अपने आप को मजबूत करो, सहन करने के लायक बनाओ। बाकी अगर ये किसी की फेवरेट मूवी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप ये इस मूवी के बारे में क्या सोचते हैं। आपने जब ये मूवी देखी थी तो आज के टाइम में अगर आपने कभी देखी है तो आप कैसा फील करते हो? यार मुझे बहुत अच्छी लगी पुरानी यादों को फिर से ताज़ा करने के टाइम का, मतलब जब मैं अपने दोस्तों के साथ ये मूवी देखी थी तो बहुत सारी चीज़ों का मुझे एक ये होता है ना कि हम, हमने कोई गाना या कोई मूवी उस वक्त हमने देखा होता है अपने दोस्तों के, तो वो वक्त हमें याद आ जाता है। तो मुझे, मेरे लिए तो एक फेवरेट वैसे भी ये चीज़ है। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।